देखिए 5.15 क्या बोला है, दो बॉडीज हैं, एक मास 10 केजी की है और एक 20 केजी की है, रेस्पेक्टिवली। रेस्पेक्टिवली मतलब दोनों बॉडी को रेस्पेक्ट दीजिए। ये अच्छा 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 अच्छा, हम कहते हैं नहीं, बहुत लोग हिंदी हिसाब सोचते हैं ना। केप्ट, एक minute, kept on the smooth horizontal surface and are tied to the ends of the light string. मतलब दो बॉडी हैं, मान लीजिए ये एक सरफेस है, इस पर एक बॉडी जो है रखी है 10 केजी की, हम छोटी है तो इसका मास मान लिया एम वन, और दूसरी बॉडी है 20 केजी, तो थोड़ा इसका साइज हमने बढ़ा दिया, ये इसका मास मान लिया एम टू। बॉडी का नाम दिया है क्या इन्होंने? हाँ नहीं, बॉडी का नाम नहीं, हाँ दिया ए और बी, एक बॉडी ए है और एक बॉडी बी है। कितना मास दिया है? 10 केजी और 20 केजी, यानी कि M one is equal to ten K G और M two is equal to twenty K G. वैसे तो इसका वेट डाउनवर्ड डायरेक्शन में काम करेगा, लेकिन वाइट वेट का फिलहाल मतलब है नहीं, क्योंकि वेट का मतलब तब होगा जब फ्रिक्शन वगैरह यहाँ पर होता, तो इसलिए हम वेट यहाँ पर शो नहीं कर रहे हैं। अदरवाइज आपको शो करना है तो M one G downward show करिए, इसका रिएक्शन ऊपर शो करिए, कर ही दीजिए। M two G downward show करिए, इसका रिएक्शन are to ऊपर शो करिए, और इनको एक स्ट्रिंग से जोड़ दिया गया है, स्ट्रिंग लाइट है, मतलब इसका स्ट्रिंग का कोई वजन नहीं है। फिर कहा गया horizontal, horizontal force of 600 newton is applied to first case से कह रहे हैं, फर्स्ट केस कि 600 न्यूटन का फोर्स जो है अप्लाई किया गया है बॉडी बी पर। देखो हमने 600 न्यूटन का बॉडी बी पे अप्लाई किया है। अब बताइए कि दोनों बॉडी आपस में बंधी हुई हैं, ठीक है, तो दोनों इधर की ओर चलना शुरू करेंगे ना एक्सेलेरेशन से, तो हम एक्सेलेरेशन तो निकाल सकते हैं। एक्सेलेरेशन का फॉर्मूला क्या होता है? Force upon mass. Total force कितना लग रहा है? 600 न्यूटन। मास कितना है? 30, यानी कि 600 बटे 30 बोले तो 20 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, यानी कि एक्सेलेरेशन तो मालूम हो गया इसका, ठीक है। अब जरा देखिए ये बॉडी क्या करेगी, इधर देखिए, ये जब खींचोगे ना तो इसका टेंशन इधर की ओर काम करेगा और इसका टेंशन इधर की ओर काम करेगा, अलग अलग होगा, एक ही होगा, सेम स्ट्रिंग में अलग अलग टेंशन काम करेगा। हाँ, टेंशन सेम रहेगा टी, ठीक है। अब हम इसमें क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे कि भैया टेंशन की वैल्यू निकालो। देखो अगर हम इसकी, इसके मोशन के बारे में बात करें, दोनों के बारे में बात करेंगे जिससे टी निकल जाए कि एक ही चीज निकालनी है, एक ही अननोन वैल्यू है। देखो for the motion of, for the first, first body, first body तो मतलब एम वन मास की है। देखो फर्स्ट बॉडी को कौन खींच रहा है, ध्यान से देखिए वहां पर फर्स्ट बॉडी को कौन खींच रहा है, फर्स्ट बॉडी किसको मानी जाएगी यहाँ पर, जिसका मास एम वन, उसको कौन खींच रहा है उधर की ओर, एफ फर्स्ट बॉडी पे लग रहा है, फर्स्ट को कौन खींच रहा है, फर्स्ट को टी खींच रहा है। भाई ये देखिए, ये सेकंड पे एफ खींच रहा है और टी अपोजिट काम कर रहा है, तो सेकंड में एफ माइनस टी हो जाएगा अगर नेट फोर्स की हम बात करें। फिलहाल फर्स्ट की बात कर रहे हैं तो फर्स्ट को आगे कौन बढ़ा रहा है, टी। कोई अपोजिशन में लगा हुआ है नहीं, तो नेट फोर्स बराबर एम ए होता है ना, तो फर्स्ट बॉडी के लिए टी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एम मतलब एम वन, ए तो सेम है, तो एम वन बोले तो कितना मास है टेन के जी, और ए बोले तो ट्वेंटी, तो टू हंड्रेड न्यूटन इस पर टेंशन लगेगा। सेम टेंशन यहाँ भी होगा, ठीक है, नोट करिए यहाँ पर। अब ऐसे दिया है उन्होंने और कुछ पूछा नहीं उन्होंने। अच्छा, अगर वो एक्सेलरेशन की बात ना करते, एक ही बात ना करते, तो एक और या कोई और अननोन वैल्यू होती, तो एक और इक्वेशन है हमारे पास। इस बॉडी को देखिए, इस बॉडी को कौन खींच रहा है और कौन अपोजिट लग रहा है, नेट फोर्स कितना काम कर रहा है, एफ माइनस टी बराबर एम टू ए। अगर कुछ अननोन होता तो वहां से निकाल लेते, एक इक्वेशन और हमारे पास बन रही है। अगर ए ना भी दिया होता तब भी हम निकाल लेते, क्योंकि एक इक्वेशन इसके लिए क्या बनती, F minus T is equal to M two A. तो एक बार इसको इसको सॉल्व करके ए निकाल लेते, और एक बार हम, हमको जरूरत नहीं पड़ी तो काहे के लिए ए निकाले, हमने ए पहले निकाल लिया, ठीक है। अब ये तो पहला केस हो गया, ठीक है।
Sir F minus T equal to M two A जो होता उसमें ए हम लोग को दिया जाता है फिर तब जाके टी निकालते।
हाँ ये बताइए, यहाँ भी टी है और ए में रिलेशन है, एक और टी और ए में रिलेशन हो गया, दो रिलेशन हो गए, तो दो रिलेशन में दो अननोन वैल्यू तो निकाल सकते हो ना। मतलब हम चाहें तो ए यहाँ ना भी निकालें काम चल जाएगा, हम वहां से निकाल सकते हैं, लेकिन अब चूंकि कंबाइन निकाल सकते हैं इसलिए निकाल लिया हमने, ठीक है। अच्छा, ये तो पहला केस हुआ जबकि फोर्स आप कहाँ लगा रहे हो, फर्स्ट बॉडी पे। अब सेकंड केस देखिए, सेकंड केस में कह रहे हैं कि अगर हम यही फोर्स बी बॉडी पे लगाएं, पहले मैं बी पे था ना, और ए पे लगाएं in the direction of string. अब यहां पर इधर लगा दें हम, मान लिया इधर फोर्स लगा रहे हैं एफ, ठीक है। अब इस तो एक्सेलरेशन तो सेम रहेगा ना, डायरेक्शन केवल उसकी चेंज हो जाएगी। अब इस पे आइए, इस पे नेट फोर्स सेकंड केस ले रहे हैं, इस पर नेट फोर्स कितना काम कर रहा है, F minus T,
Equal to M one.
M one A कर दें, तो काहे के लिए हम करें, इससे काम चला लेना, क्योंकि यहाँ तो कोई फोर्स काम कर नहीं रहा है। सेकेंड बॉडी के बारे में बात कर लें, for second body, second body, second body को कौन खींच रहा है, टी, कोई अपोजिशन में है नहीं, इससे कोई मतलब नहीं है।
या are to और एम जी से कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि इसको बैलेंस ये वाले करते भी नहीं है। आपने कभी देखा होगा घर में जब साफ सफाई होती है तो पर्दे टंगे होते हैं, मम्मी उतार के धोती हैं, तो पर्दे अब तो रॉड आ गए हैं, पहले पर्दे जो है एक उसमें धागे में बांध के टांगे जाते थे, एक रस्सी में बांध दिया गया। अब मम्मी ने टांगा तो रस्सी थोड़ा सा नीचे हिलक जाती है, मम्मी ने कहा आउट टाइट करो, आउट टाइट किया तब भी रस्सी थोड़ा सा नीचे वो कर रही है, आउट टाइट करो, आउट टाइट किया टूट गई, हैं ज़्यादा क्यों टाइट कर दिया। अरे उनको कौन बताए कि जो रस, पर्दे का वेट किधर काम कर रहा है, नीचे की तरफ, और उस और रस्सी को आप बैलेंस कैसे कर रहे हो, तो ये वाला जो फोर्स है रस्सी को खींचने वाला, ये एम जी को बैलेंस नहीं करेगा उस कंपोनेंट को। अब कौन कंपोनेंट समझाए, तो सेकेंड बॉडी को कौन खींच रहा है, टी बराबर एम टू ए। तो एम टू बोले तो ट्वेंटी के जी, ए बोले तो कितना था, थर्टी, सॉरी ट्वेंटी, तो चार सौ न्यूटन का फोर्स इसे काम करेगा। ठीक है, नोट करिए।
स्प्रिंग का मास ज्यादा।